जो MG Hector है वो एक नएग गाड़ है जो कि इंडियन काम मार्केट में कुछी हफ्तों पहले लाँच हुई है और इंडिया में काफी अचा काम करी और इंडिया में काफी अचा बिक रही है गाड़ी और जो Toyota की Fortuner है वो इंडिया में तो कई सालों से भीक रही है और इंडिया में one of the most successful गाडियों में से एक है और हो सकते हैं कि आप सोच रहे हो कि आपको MG Hector लेन चाहिए या फिर आपको Toyota की Fortuner लेन चाहिए और इस वीडियो को लाइक कर देजिए साथ इंटरनाशनल नाशनल कारकी न्यूज उन डिटेल और फीचर वगेरा सबसे से तिरीज देखने के लिए तो जो MG है वो एक ब्रिटिश कार ब्राइड है जो कि अब एक चाइनिस का ब्रांड के अंडर है जिसका नाम है और जो ट्योटा वो एक जैपनीस का ब्राइड है जो कि वर्ल्ड बिगेस का ब्राइड भी है तो जो MG की हेक्टर है वो उनकी फाइब सीटर प्रीमियम मिटसा एस जो कि उन्होंने इंडिया में काफी सक्सेस्फुल हुई है गाड़ी क्योंकि इसके प्रीबुकिंग कुछ है वो एक सेवन सीटर एक प्रीमियम में जो कि 2009-2008 में आई थी और तब से इंडिया में काफी पसंद की जा रही है गाड़ी इसकी प्रेजन की वरसे इसकी रोड प्रेजन की वरसे इसकी लुक्स की वरसे और बाकि जो टोटा के ब्रैंड नहीं है उसकी वरसे तो अगर हो गया था और इंडिया में काफी लोग इसे पसंद करें और दोने काड़िया काफी अगर आप देखे तो इंडिया में काफी कुछ सिमलर काम करें जोकि टोटा भी अपनी फॉर्चुन के साथ जब आई थी दो तो उनकी आप कह सकते हैं इसी गाड़ी के साथ हो था इनोव देख रहे और ऐसा नहीं कि आपको टोटा फॉर्चुन में एक्स्टेमली हाइफ फीचर्स मिलते हैं फिर पंदर लाग रुपे के वर्थ के आपको फीचर्स मिलते हैं एंजी हेल्टर के उपर से लेकिन वह यह है कि आपको ब्रैंड वाल्यू मिलते हैं तो इस फॉर्चु पेट्रोल के इंजन है वो है 2.7L का पेट्रोल एंजन जिसमें आपको 163HP मिलती है और 245NM का टॉक मिलता है फिर जो एमजी हेक्टर उसमें भी आपको 2.7L का डीसल एंजन मिलता है जो कि Fiat Crashler Group के एंजन है जो कि जो Jeep Compass है और टाटा है उसमें भी यूज के जाता है और इ और दोनों काड़िको ट्रांस्मिशन देखे तो आपको 6PID की मैनौ 6PID की Automatic Transmissions ब्लते है Toyota Fortuner में और MG Hektor में भी आपको 6PID की पेटरोल नहीं आपको जादा रिफाइन महसूस होगा फिर बाकि अगर आप इन दोरों गारी को फीचर में कंपेर करें तो टोटा फॉचल में आपको बहुत ही कम फीचर्स मिलता है अगर उसे एंजी हेक्टर में आपको पैनोरामिक सब्रूफ मिलती है 10.4 इंज का जो तक्स अगर नहीं मिलते हैं शे पॉचल में होचल में और आप जोता थी आपको दोनों गाड़ी हो में मिलती है और उसके बाद दोनों गड़ियों मैं आपको ये तुनों वाप को जादा बड़ी मिलती है और जो पाकिर जो टायर साइज आपको जादा बड़ी मिलती है और उसके बाद सेट मिलती है लेकिन थोड़ा बहुत रिमर्स वगर है कि यह कुछी महीनों बाद इसका जो सेमी सीटर वाप्शन वह बी इंडिया में आ जाएगा तो आपको जादा बच्छे मिलते हैं फिर अगर आप थर्ड स्पेक्ट्रम में जो कि इसकी जो अगर आप रिसे वाल्यू मैं तो टोड़ा फॉर्चुनर की अपने सेग्मेंट में और इंडियन का मार्केट में भी बारे में बाल करें तो एम जी जो है वो एक आपको ऑफर दे पेच सकते गाड़ी पेबैक कर सकते हैं और फिर आपको 60% जो गाड़ी की वैल्यूएशन है वो आपको पेबैक कर देगी तो फॉर एक्जेंपल अगर आप अच्छी रिसेल वाल्यू नहीं है तो आसपास भी नहीं तेकिन फिर भी अगर कंपनी इनिशेटीव दे तो काफ प्राइब कर देख सकते हैं तो आप देख सकते हैं कि तो प्रीमियू आपको देना पड़ता है हो सकता है कि आगर आपको पसंद ने गाड़ी तो वर्थ है लेकिन अगर प्राइब करें तो वर्थ नहीं है क्या आपको इतने अच्छे फीचर्स नहीं मिलते हैं तो बाकिया मुझे देगे क्या आपको टोटा की फॉर्चोनर पसंद है या फिर आपको एमजी की हेक्टर पसंद है और इन दोनों काड़ियों में से कौन सी गाड़ी आप खरीना प इस अच्छेब करें आपको टोन सी वर्चोनर अपको